नमस्कार दोस्तों, नॉलेज ए टू जेड में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, सहायक शिक्षकों की गुणेतर हज़ार पदों पर उत्तर प्रदेश सरकार भर्ती करने जा रही है, उसके संबंध में न्यूज़ आई है। चलिए मैं आपको पूरी न्यूज़ दिखा देता हूं। दोस्तों, ये पूरी न्यूज़ है। गुणेतर हज़ार शिक्षकों की भर्ती के लिए छः से भरें फॉर्म, परीक्षा छः जनवरी को। सहायक अध्यापक भर्ती विज्ञापन पाँच दिसंबर को, आवेदन बीस तक, परिणाम बाईस जनवरी को। अमर उजाला ब्यूरो, लखनऊ। बेसिक शिक्षा परिषद के प्राइमरी स्कूलों में गुणेतर हज़ार शिक्षकों की भर्ती का कार्यक्रम रविवार को जारी कर दिया गया है। भर्ती के लिए विज्ञापन पाँच दिसंबर को जारी होगा और फॉर्म छः दिसंबर से भरे जाएंगे। परीक्षा छः जनवरी को होगी और सिर्फ सोलह दिन बाद बाईस जनवरी को परिणाम भी जारी कर दिया जाएगा। अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षकों की पिछली भर्ती में हुई गड़बड़ियों से सबक लेते हुए उत्तर प्रदेश सरकार ने अब की बार कड़े कदम उठाने के निर्देश दिए हैं। बेसिक शिक्षा विभाग ने अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापकों की भर्ती में पाँच सौ पद और जोड़ते हुए रविवार को भर्ती का शासन संदेश जारी कर दिया। अपर मुख्य सचिव प्रभात कुमार ने बताया कि भर्ती से बीस दिसंबर तक ऑनलाइन आवेदन किए जा सकेंगे। परीक्षा छह जनवरी को और अठारह मंडल मुख्यालयों पर ग्यारह बजे डेढ़ बजे ग्यारह से डेढ़ बजे तक आयोजित होगी। परीक्षा बहुविकल्पीय ओएमआर पर होगी। तो दोस्तों, ये इतनी बड़ी भर्ती है। पिछली बार इस तरह किरकिरी न हो इसलिए तीन महत्वपूर्ण बदलाव। परीक्षा बहुविकल्पीय होगी, पहले से कट ऑफ निर्धारित नहीं, उत्तर पुस्तिकाएं नहीं, ओएमआर शीट पर होगी परीक्षा। अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती की सीबीआई जांच के बीच सरकार और विभाग का असल इम्तिहान। टीईटी का परिणाम चार या पाँच को जारी हो जाएगा। अठारह नवंबर को हुई राज्य शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी टीईटी परिणाम दो हज़ार अठारह का परिणाम चार या पाँच दिसंबर को आ जाएगा। तो दोस्तों, ये उत्तर प्रदेश के अंदर अड़सठ हज़ार पाँच सौ की जो वैकेंसी थी उसमें पाँच सौ पद और ऐड कर दिए हैं। गुणेतर हज़ार पदों पर ये भर्ती होने जा रही है। तो इसमें आवेदन आप ज़रूर करें।